गुड मॉर्निंग प्यारे साथियों, उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही। आज कुछ आप अलग पढ़ने वाले हैं, वो क्या है पता है? आज आप पढ़ेंगे वर्गमूल का घनमूल में गुणा कैसे करते हैं। देखिए नॉर्मल संख्याएं आप जानते होंगे, लेकिन आज नॉर्मल से कुछ अब नॉर्मल पढ़ना है। जैसे ये देखिए वर्गमूल का चिन्ह लगा है तीन पर और घनमूल का चिन्ह लगा है नौ पर, ठीक है। इनका आपस में गुणा करना है। इनका गुणा कैसे करेंगे, आंसर कैसे लाएंगे, ये चीज़ सीखने वाले हैं। वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। कमेंट करके बताओ क्या इसका आंसर आप बता लोगे। वर्गमूल पाँच का गुणा घनमूल पच्चीस में करना है, कितना आएगा? चलो आगे आओ, मैं बताता हूँ। सबसे पहले एक आसान सा सवाल बता देता हूँ। देखिए एक चीज़ समझिए कि अगर किसी संख्या पर वर्गमूल लगा है, जैसे सात है, इस पर वर्गमूल का चिन्ह लगा है, तो इसका मतलब होता है एक बटा दो। जानते हो क्यों? क्योंकि इसका जो घात है वो दो होती है। अगर किसी संख्या पर मान लो घनमूल का चिन्ह लगा है, यानी यहाँ तीन है छोटा सा, तो इसका मतलब होता है ग्यारह का पावर ये एक बटा तीन, ठीक है। अगर किसी संख्या पर मान लीजिए ऐसे है, इस पर चिन्ह लगा है, यहाँ पर घात मान लो चलो सात है, सेवन घात, समझना अच्छे से, ठीक है, यहाँ सात घात है, तो इसका मतलब है कि सत्रह इसकी पावर वन अपान सेवन, समझ रहे हो? एक चीज़ और समझ लो यहाँ पे, अगर ऐसे है यहाँ पर इक्कीस मान लो, इसकी घात तीन है और यहाँ पर मतलब पाँच है घात, समझना, तो इसका मतलब है इक्कीस की घात तीन बटा पाँच। कुछ समझ रहे हो कि नहीं? जो अंदर वाली घात है वो अंश बन जाती है और जो बहरे वाली इसकी घात है वो क्या बन जाती है, यहाँ पर हर बन जाती है, ठीक है। वैसे यहाँ सत्रह पे कोई घात नहीं थी, वन थी, इसलिए ऊपर वन बना था। यहाँ पर देखो सात में कोई घात नहीं थी, वन मानी जाती है, कोई घात नहीं होती, इसलिए वन अपान टू बना था। ये समझ में आया? इससे समझ में आया कुछ कि नहीं? बढ़िया है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप ये चीज़ समझ गए, इसमें किसी को कोई प्रकार की तकलीफ अब नहीं होने वाली। आओ चलो आगे। साथ ही मेरे दो को फिर हम इस तरीके से लिख सकते हैं, दो का एक बटा दो, और आठ को फिर इस तरीके से लिख सकते हैं एक बटा तीन, इसमें कोई दिक्कत नहीं। चलो बढ़िया है। इसको हम और आसान तरीके से हल कर सकते हैं डायरेक्ट, लेकिन थोड़ा सा लंबा इसलिए बताएंगे कि आप तरीका सीख जाओ। आठ को हम लिख सकते हैं दो का घात तीन और इंटू बाहर से एक बटा तीन, तो दो का घात एक बटा, ये दो था, एक मिनट रुकना थोड़ा सा, देखो बाबू भैया यहाँ पे दो था, ये एक बटा दो था, ये एक बटा दो था, हाँ। अब दो का घात जो तीन है, आपको पता है कि ए का पावर यम इंटू एन, ये सूत्र होता है ए का पावर यम इंटू एन। घातांक का नियम जानते हो? अगर घात के ऊपर घात लगी है तो वो कैसे रिएक्शन करती है, ये बात आप सबको अच्छे से पता है। तो वैसे जो तीन का घात एक बटा तीन है वो ऐसे बनेगा, तो तीन से तीन डिवाइड हो जाएगा, आपका क्या आएगा, सिर्फ वन आएगा, तो ये आएगा सिर्फ वन।
ठीक है। अब देखो दो का घात अगर एक बटा दो लगा है, इसका मतलब वो वर्गमूल है, तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं। इस दो को नॉर्मल दो लिख दो, इसको लिख दो ऐसे, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आंसर हो गया। ठीक है, ये घात में नहीं गुणांक में है, याद रखना। घात तो इसकी यहाँ दो छोटी सी है जो छुपी हुई है। ओके, ये क्या हो गया, आंसर हो गया। इसको करने का एक आसान तरीका था, छोटा तरीका भी था, वो भी मैं बता देता हूँ, जो कि हर क्वेश्चन में नहीं लगेगा, इसमें लग रहा था। साथ ही मेरे इसी क्वेश्चन में आप इस जो दो है इसको तो आप ऐसे लिख सकते हो, दो का घात एक बटा दो इंटू आठ जो है, आप सभी को पता है कि आठ दो का क्या है, घन है, दो दूना चार दूना आठ, दो का घन है। तो ये नॉर्मल भी ऐसे तरीके से भी आ जा रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो घनमूल आठ का तो निकल जाता है ना दो, तो ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये इसलिए सिखाया कि ऐसे बहुत से नंबर हैं जहाँ पर आपका घनमूल डायरेक्ट नहीं होता है। जैसे अभी आगे सवाल में देखोगे, इसमें जैसे अगर आप देखो तो यहाँ भी हो जाएगा, आसान है। अभी तुम्हें दिखाता हूँ रियल वाला, ये वाला नहीं होगा। इसमें नौ का क्या है, इसमें नौ का घनमूल निकालना है। नौ का घनमूल तीन तो होता नहीं है, तो देखो कैसे। अब तीन का घात आप लगा दोगे एक बटा दो, ठीक है, समझना, इंटू नाइन, और नाइन की घात साथी मेरे हमारी हो जाएगी एक बटा तीन, ठीक है, समझते चलना। अब ये क्या होगा बाबू, देखो यहाँ पर तीन का घात एक बटा दो, ये समझने वाली चीज़ है। नाइन को आप थ्री का स्क्वायर लिख सकते हो इंटू वन अपान थ्री, ठीक है। ये घात की घात है, आपस में गुणा हो जाएगी, दो का ऐसे तो ये हो जाएगा दो बटा तीन, क्या हो जाएगा दो बटा तीन। तो ये तीन की घात एक बटा दो और इंटू ये तीन की घात दो बटा तीन। एक चीज़ आपको अच्छे से पता होगा, आधार बराबर है तो घातें आपस में जुड़ जाती हैं, मालूम है ना। हम्म, बेस इक्वल है तो घातें जुड़ जाती हैं। तो एक बटा दो में अगर आप दो बटा तीन जोड़ोगे तो जोड़ लो भैया, दो तिहाई छः, एल सी एम छः हो जाएगा, दो से भाग करोगे तीन आएगा, तीन से भाग करोगे दो आएगा, एलसीएम में तीन दूना छः, तो एक मिनट देखो एलसीएम छः है, अगर छः में तीन का भाग करोगे तो दो आएगा, तीन दूने छः, दो में इसमें गुणा करोगे तो ये आएगा दो दूना चार, यानी सात बटा छः, कितना आएगा सेवन अपान सिक्स, ठीक है, कितना आएगा बाबू सेवन अपान सिक्स। तो आप इनको सेवन अपान सिक्स पहले क्या करोगे, लिख लोगे, कहाँ पर, तीन की घात सेवन अपान सिक्स, ठीक है। अब वही तरीका जो मैंने वर्गमूल वाला अभी बताया था, तीन की घात जो सेवन अपान सिक्स है इसे वर्गमूल के रूप में तुम ऐसा लिख सकते हो, ऐसे चिन्ह लगाओ और तीन का घात जो ये सिक्स है यहाँ आ जाएगा, ये हो जाएगा सेवन, ठीक है। तो तुम इसे ऐसा लिख सकते हो ऐसे तीन की घात इसको छः कर लो, ये छः ऑलरेडी है, इंटू ये तीन और ये इसकी घात। यानी हमने क्या किया, हमने ऐसा किया, तीन की घात अगर सात है तो इसको तीन घात छः गुणे तीन घात एक कर लिया, ठीक है, दो जगह तोड़ दिया। तो जो दो जगह तोड़ा काहे के लिए, अपना काम बनाने के लिए। यहाँ से ये छः से छः घात निपट सकती है, फाइनल में सिर्फ तीन बचेगा और ये आपका ये इतना, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं? एनी डाउट तो बता दो मुझे। छाप लो फटाफट, चलो छापो, मैं सामने से हट जाता हूँ, छापो। आया समझ में? तो ये कितना आसान था ना। इसी तरीके से आप अगला सवाल खुद से घर से करेंगे, ये कर लेंगे कि नहीं? ये तरीका बढ़िया था, मस्त था ना, सवाल अच्छा था, इसको कर लोगे? ये बहुत आसान है, और सब जो दिया मैंने आसान है, इजी है, ये वाला इजी नहीं था। और एक आपको और बताएं, इसको भी आप घर से करोगे, ये भी इजी नहीं है, बिल्कुल सेम ऐसे लगेगा जैसे अभी मैंने बताया, बिल्कुल यही तरीके से लगेगा ये। कर लोगे ना सभी? ठीक है, करके मुझे कमेंट करके बताना। और ऐसे डेली BASIC_MATHS का फ्री वीडियो इस समय प्रेजेंट टाइम में सुबह पाँच बजे आ रहा है और रात नौ बजे आप लाइव देख सकते हो, दस बजे भी आप पढ़ सकते हो, डीएलएड का पढ़ाया जाता है, उसमें भी लगभग बेसिक ही सिखाया जाता है। तो बहुत सारा टाइम है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें और उस क्लास को लाइक करें जिससे आप फ्री पढ़ पाएँ, घर बैठे कुछ नहीं लगने वाला। Thank you.